हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel BECOME TOPPER पर। और हम लोग पढ़ रहे थे अपनी फिजिक्स की क्लास में यूनिट सिक्स वैद्युत चुंबकीय प्रेरण। तो अपनी इस क्लास में यानी कि इस यूनिट में हम ऑलरेडी तीन क्लासेस इसमें ले चुके हैं, जिसमें स्वप्रेरण, अन्योन्य प्रेरण और वैद्युत चुंबकीय प्रेरण से रिलेटेड जितनी भी घटनाएँ थी, जितनी भी टर्म्स थी, उनके बारे में हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया है। और ये लास्ट क्लास होगी इस यूनिट की, और इसके साथ ही साथ ये यूनिट यानी यूनिट सिक्स और मैग्नेट की जो, वैसे तो तीन यूनिट थी मैग्नेट की, फोर, फाइव और सिक्स, जो एक दूसरे से रिलेट थी, तो ये यानी कि यूनिट सिक्स कंप्लीट होगी और उसके साथ ही साथ मैग्नेट वाला जो पूरा पोर्शन है वो भी हमारा अच्छी तरीके से कवर हो जाएगा। तो ये लास्ट लेक्चर है इस यूनिट का, तो इसको देखते हैं। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ प्रत्यावर्ती धारा जनित्र के बारे में, जिसे DAYNAMO कहते हैं। तो ये एक लॉन्ग आंसर होता है, यानी लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है। सेवन नंबर का जो एक फिजिक्स के में लॉन्ग क्वेश्चन आता है, तो या तो न्यूमेरिकल आपको दे दिया जाता है जिसमें दो तीन पार्ट्स होते हैं, न्यूमेरिकल आप सॉल्व करिए, या तो आपके पास ऑप्शनल होता है कि या आप इसका सचित्र वर्णन करें, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र का सचित्र वर्णन करें, सिद्धांत लिखें, इसकी रचना कैसी होती है और इसकी क्रियाविधि क्या होती है, इन सभी के बारे में आपको लिखना होता है। तो आप दोनों में किसी एक को चूज कर सकते हैं और ये हमेशा आपसे लॉन्ग आंसर में ही पूछा जाएगा, लॉन्ग क्वेश्चन में ही पूछा जाएगा। तो चलिए आज की क्लास में देखते हैं इस टॉपिक को, यानी प्रत्यावर्ती धारा जनित्र के बारे में। तो क्या होता है प्रत्यावर्ती धारा जनित्र, सबसे पहले इसके बारे में देखते हैं, फिर फिगर के माध्यम से आगे की जो चीज़ें हैं उनको हम अच्छी तरीके से समझते हुए चलेंगे। तो प्रत्यावर्ती धारा जनित्र क्या होता है, तो इसे आप अपनी भाषा में कह सकते हैं जनरेटर, यानी जनित्र से आप उतना ज़्यादा परिचित नहीं होंगे जितना आप जानते होंगे। ALTERNATIVE CURRENT GENERATOR, जनरेटर के नाम से आप जानते होंगे, और DAYNAMO का यूज़ तो कई जगह किया ही जाता है। तो ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण का जो सबसे महत्वपूर्ण उपयोग है वो विद्युत जनित्र या DAYNAMO में हमको देखने को मिलता है। और यह एक ऐसी मशीन होती है, यानी जो जनरेटर होता है, जो प्रत्यावर्ती धारा जनित्र होता है, जो DAYNAMO होता है, तो इसका महत्वपूर्ण सिद्धांत जो आपको याद रखना है, ये वन लाइनर में भी पूछा जाता है, तो उसमें केवल और केवल इसका सिद्धांत पूछा जाता है कि प्रत्यावर्ती धारा जनित्र किसे किस में बदलता है। तो ये यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलता है, जबकि वैद्युत मोटर की हम बात करें तो वो वैद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, यानी वहाँ पर लाइट के द्वारा उस मोटर को चलाया जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, लाइट प्रोड्यूस होती है, यानी जनरेटर का यूज किया जाता है। अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो हम जनरेटर के यूज से ही वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, इसीलिए ये यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो जो जनरेटर होता है वो काम करता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत में। और इसमें दो टाइप्स भी होते हैं, यानी यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलता है, लेकिन एसी करंट और डीसी करंट के लिए ये अलग-अलग होते हैं।
यानी अगर हमको अल्टरनेटिव करंट उत्पन्न करना है तो प्रत्यावर्ती धारा को उत्पन्न करने के लिए एसी एसी डायनामो यूज किया जाता है, और अगर हमको डीसी करंट चाहिए तो उसके लिए डीसी डायनामो यूज किया जाता है। और अब देख लेते हैं इसका सिद्धांत क्या होता है। तो ये इसके बारे में परिचय था। अब हम देख लेते हैं इसके सिद्धांत के बारे में, यानी ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो तो जब किसी बंद कुंडली को किसी चुंबकीय क्षेत्र में तेजी से घुमाया जाता है, यानी कोई एक चुंबकीय क्षेत्र में कोई एक कुंडली हमने ले ली और ये आसपास चुंबकीय क्षेत्र दिया हुआ है, तो जब किसी चुंबकीय क्षेत्र में एक, अभी हम फिगर के माध्यम से आपको अच्छी तरीके से समझाएंगे इसकी रचना किस प्रकार से होती है। सबसे पहले समझ लेते हैं इसके सिद्धांत के बारे में। तो क्या होता है कि जब किसी बंद कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में तेज़ी से घुमाया जाता है तो उसमें गुजरने वाली जो फ्लक्स रेखाओं की संख्या होती है उसमें लगातार परिवर्तन होता है। और हमने पीछे भी कॉन्सेप्ट में पढ़ा है कि जब कभी फ्लक्स रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होता है, या हम कह सकते हैं वैद्युत फ्लक्स परिवर्तन होता है, तो वहाँ पर वैद्युत धारा प्रेरित होती है, यानी वैद्युत धारा प्रेरित वैद्युत धारा हमको प्राप्त होती है। और कुंडली को घुमाने में जो कार्य करना पड़ता है, तो जो कार्य कुंडली घुमाने में होता है वही वैद्युत ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है, यानी जो कार्य होता है वही वैद्युत ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। तो ये इस सिद्धांत पर कार्य करता है, जो प्रत्यावर्ती धारा जनित्र हो या डायनामो हो, दोनों एक ही बात है। तो ये उसका सिद्धांत होता है और उसके बारे में हमने जो इन्फॉर्मेशन थी, बेसिक इन्फॉर्मेशन, उसको भी हमने यहाँ पर देखा। अब फिगर के माध्यम से देख लेते हैं ये वर्क कैसे करती है, यानी इसकी जो रचना होती है वो किस प्रकार से होती है। तो ये अब देखिए, ये एक फिगर है PRATYAVARTI NDHAARA JANITRA का या डायनामो का। तो इसमें क्या होता है कि इसकी रचना होती है तो तीन मुख्य पार्ट होते हैं इसके। सबसे पहले क्या होता है, क्षेत्र चुंबक, यानी कि फील्ड मैग्नेट। तो यह एक शक्तिशाली अवतलाकार चुंबक होता है एन एस। तो ये देखिए, ये एन ध्रुव है और ये एस ध्रुव है। ये एक अवतलाकार शक्तिशाली चुंबक है एन एस, और इसके द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की जो बल रेखाएं हैं ध्रुव एन से एस की ओर होती हैं। तो देखिए, ध्रुव एन से एस की ओर इससे उत्पन्न जो बल रेखाएं हैं, चुंबकीय क्षेत्र की बल रेखाएं, वो एन से एस की ओर जा रही हैं। तो ये एक इसका पार्ट होता है क्षेत्र चुंबक, ये भी आपको डिस्क्राइब करना है और विथ फिगर। तो इसका फिगर बनाना आप ज़रूर सीख लें। यहाँ पर तो हम आपको डिजिटली फिगर उस दिखा रहे हैं, लेकिन आपको ये फिगर बनाना सीखना है जिससे कि आप एग्जाम्स में ये फिगर बना सकें वहाँ पर। तो अब क्या होता है, दूसरा इसमें आता है आर्मेचर। तो आर्मेचर किसे कहते हैं, चुंबक के ध्रुवों के बीच पृथक तांबे के तारों की एक कुंडली ए बी सी डी होती है। तो ये देखिए, ये जो कुंडली है आ, जो आधी लाल और आधी ब्लू है, तो ये कुंडली होती है A B C D. A B C D ये जो कुंडली है इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे ही हम आर्मेचर कहते हैं।
यही होती है हमारी आर्मेचर। तो ये सेकंड पार्ट होता है इस PRATYAVARTI NDHAARA JANITRA का। और कुंडली कई फेरों की होती है और ध्रुवों के बीच क्षैतिज अक्ष पर जल के टरबाइन से घुमाई जाती है। यानी ये जो कुंडली होती है ये दोनों जो अवतलाकार दोनों चुंबक होते हैं एन और एस, उनके बीच में रखी हुई होती है और इनमें कई फेरे होते हैं, अलग अलग फेरों के हिसाब से ये कुंडली होती है। तो इसी को हम आर्मेचर कहते हैं। तो ये पार्ट भी आपको वहाँ पर डिस्क्राइब करना है। और उसके बाद हम देखते हैं सर्पी वलय तथा ब्रश, यानी जो सर्पी वलय होते हैं, ब्रुश होते हैं, वो कहाँ पर लगे होते हैं और क्या इनका यूज होता है। तो क्या होता है, कुंडली के सिरों का संबंध अलग अलग दो तांबे के छल्लों से होता है। तो यहाँ पर देखिए एक ये है और ये यहाँ पर आपको एक ही साथ दिख रहा है, लेकिन इसको अलग भी हम कर सकते हैं। तो यानी दो छल्लों से इसका संबंध होता है, जो कुंडली है दो तांबे के जो छल्ले होते हैं जो आपस में एक दूसरे को स्पर्श नहीं करते, ये आपस में एक दूसरे को स्पर्श नहीं करते, यहाँ पर आपको दिख रहा है, लेकिन ये अलग अलग ही होते हैं क्योंकि यहाँ पर एक थ्री डी फिगर बना हुआ है। और कुंडली के पास उसी अक्ष पर घूमते हैं और इन्हें ही कहा जाता है क्या, सर्पी वलय। तो इन्हें ही कहा जाता है क्या, सर्पी वलय कहा जाता है। ये जो छल्ले आप देख रहे हैं यही होते हैं सर्पी वलय, सर्पी वलय कहा जाता है। और फिर इसके बाद क्या आता है, तो इन छल्लों को दो ब्रश स्पर्श करते रहते हैं। तो ये देखिए एक ये ब्रश है, एक ये ब्रश है, तो ये दोनों ब्रश इसे स्पर्श करते रहते हैं और ये ब्रश स्थिर रहते हैं तथा छल्ले इन ब्रशों के नीचे फिसलते और घूमते रहते हैं। यानी ये ब्रश स्थिर रहते हैं और ये जो छल्ले होते हैं ये इसी में घूमते रहते हैं। और इन ब्रशों का संबंध हम उस परिपथ से कर देते हैं जिसमें विद्युत धारा भेजनी है। तो देखिए ये ब्रश हैं, इनका हमने इस परिपथ से कनेक्ट कर दिया और फिर यहाँ पर हम विद्युत धारा यहाँ पर भेजने लगते हैं। तो इसलिए इस ब्रश का संबंध उससे कर देते हैं। तो ये पूरी ऑल ओवर रचना है उस वैद्युत यानी PRATYAVARTI NDHAARA JANITRA की या DAYNAMO की। तो अब इसकी क्रियाविधि हम देख लेते हैं। तो क्या होता है कि जब आर्मेचर कुंडली, यानी आर्मेचर किसे कहते हैं, जो ए बी सी डी कुंडली बीच में रखी हुई है चुंबक के, तो जब आर्मेचर कुंडली ए बी सी डी घूमती है तो कुंडली से होकर जाने वाली फ्लक्स रेखाओं की संख्या में लगातार परिवर्तन होता है और कुंडली में धारा प्रेरित हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए ये जो ए बी सी डी कुंडली है ये लगातार घूमती रहती है और दो मैग्नेट के बीच में ये घूम रही है, तो इसलिए यहाँ पर फ्लक्स रेखाओं में परिवर्तन होता है और जिससे एक धारा प्रेरित हो जाती है विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के नियम से। हम ये मान लें अगर कि ये क्लॉकवाइज घूम रही है, यानी दक्षिणावर्त दिशा में, जैसा कि हमने अब घुमाया इस दिशा में अगर ये कुंडली घूम रही है तो क्या होगा कि क्षैतिज अवस्था में जो इस कुंडली की भुजा है ए बी वो ऊपर उठेगी दक्षिणावर्त घूमने में और सी डी नीचे जाएगी, सी डी भुजा नीचे जाएगी। तो फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम अनुसार, हमने पीछे नियम पढ़ा था फ्लेमिंग के दाएं हाथ का, तो उसके अनुसार जो प्रेरित धारा की दिशा होगी वो यहाँ पर क्या होगी, तो वही यहाँ पर हमको देखने को मिलेगी। जब ये दक्षिणावर्त घूमेगी तो प्रेरित धारा की दिशा इस ओर हो जाएगी।
तो इस ओर जब धारा हो जाएगी ये वाली, तो ये इस ब्रश से, इसको हम एक्स मान लेते हैं, इसको वाई ब्रश मान लेते हैं, तो ये धारा एक्स ब्रश से इस प्रकार से निकलती हुई वहाँ पर हमको प्रतीत हो जाएगी, यानी इससे बाहर जाएगी। और जैसे ही कुंडली ऊर्ध्वाधर स्थिति से गुजरेगी तो भुजा ए बी नीचे की ओर आने लगेगी तथा सी डी ऊपर की ओर जाने लगेगी। यानी जब इसको हम दूसरी तरफ घुमा देंगे, उल्टा घुमा देंगे, यानी ऊर्ध्वाधर स्थिति जब आएगी तब क्या होगा कि सी डी ऊपर की ओर जाने लगेगी, यानी हाफ जो यानी आधे चक्कर में ए बी नीचे और फिर सी डी उसके ऊपर जाने लगेगी और आधे चक्कर में इसका विपरीत होगा। तो अब क्या होगा, जब विपरीत होगा तो धारा वाई ब्रश से बाहर जाएगी और एक्स से वापस आएगी, और इस प्रकार आधे चक्कर के बाद परिपथ में धारा की दिशा बदलती रहती है और परिपथ में प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न हो जाती है। तो अल्टरनेटिव करंट का यही कॉन्सेप्ट होता है कि आधे चक्कर में धारा घटती है और आधे चक्कर में बढ़ती है, यानी आधे चक्कर में इधर से आधे चक्कर में उधर से, इसलिए अल्टरनेटिव करंट हमको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये हम डीसी जनित्र के बारे में नहीं पढ़ रहे हैं, न डीसी ही डायनामो के बारे में पढ़ रहे हैं, हम यहाँ पर एसी डायनामो या प्रत्यावर्ती धारा जनित्र के बारे में पढ़ रहे हैं। तो ये इसकी क्या होती है, क्रियाविधि होती है। तो सबसे पहले हमको अपना लॉन्ग आंसर कैसे लिखना है, तो सबसे पहले लॉन्ग आंसर लिखने के लिए हमको सबसे पहले इसका परिचय लिखना होगा, यानी थोड़ा सा इंट्रोडक्शन इसके बारे में हमको देना होगा। विद्युत चुम्बकीय प्रेरण की क्रिया का सबसे महत्वपूर्ण उपयोग विद्युत जनित्र डायनामो में किया जाता है और यह एक ऐसी मशीन होती है जिसके द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत धारा में बदला बदला जाता है। और प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न करने के लिए प्रत्यावर्ती धारा डायनामो, एसी डायनामो और दिष्ट धारा उत्पन्न करने के लिए डीसी डायनामो का यूज किया जाता है। इतना हो गया क्या इंट्रोडक्शन। उसके बाद क्या होगा, इसका सिद्धांत हम लिखेंगे। सिद्धांत में क्या लिखेंगे कि जब बंद कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है तो उसमें गुजरने वाली जो फ्लक्स रेखाओं की संख्या है उनमें लगातार परिवर्तन होता है, जिसके कारण वैद्युत धारा प्रेरित होती है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम से। और कुंडली को घुमाने में जो कार्य किया जाता है वही वैद्युत ऊर्जा के रूप में हमको प्राप्त होता है। तो ये दोनों सिद्धांत लिख दिए हमने, सिद्धांत और इंट्रोडक्शन। उसके बाद हम ये वाला फिगर बनाएंगे, ये वाला फिगर आपको बनाना है। जब तक आप फिगर नहीं बनाएंगे, और फिगर के हिसाब से ही वही बात आपको लिख देनी है, तो इसलिए ये ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, आप आसानी से इसको कर सकते हैं। तो आप फिगर बनाकर प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा घर में, जिससे कि आप एग्जाम्स में अच्छी तरीके से फिगर को बना सकें। तो क्योंकि ये मोस्टली फिक्स ही रहता है, ये क्वेश्चन ज़रूर लॉन्ग आंसर में पूछा जाता है। तो इसमें क्या होगा, फिर हम जब फिगर बना लेते हैं तो फिर हमको इसके तीन पार्ट्स के बारे में इसकी रचना हेडिंग डाल के यहाँ पर इनके तीनों जो पार्ट हैं उनका वर्णन करना है। सबसे पहले क्षेत्र चुंबक, तो दो अवतलाकार क्षेत्र चुंबक होते हैं एन एस, और जिनमें बल रेखाएं एन से एस की ओर जाती हैं, तो ये फिगर के हिसाब से ही आपको लिख देना है। उसके बाद आता है आर्मेचर, तो चुंबक के ध्रुवों के बीच एक तांबे के तार की कुंडली ए बी सी डी होती है, जो कुंडली ए बी सी डी है ये आपको दी हुई है।
बस इतना आपको आर्मेचर में लिख देना है। उसके बाद सर्पी वाले तथा ब्रश, तो नीचे वाले पार्ट का वर्णन कर देना है आपको कि दो तांबे के छल्लों से संबंध होता है इस कुंडली ए बी सी डी का, और वो आपस में स्पर्श नहीं करते, इनके साथ एक ब्रुश लगे होते हैं, दो ब्रुश लगे होते हैं जो कि स्थिर होते हैं और इनमें ही छल्ले घूमते हैं, और इन ब्रुश का संबंध हम उस परिपथ से कर देते हैं जहाँ पर हमको वैद्युत धारा भेजनी है। तो ये इसकी हो गई क्या रचना हो गई। उसके बाद इसकी क्रियाविधि, तो जब हम ए बी सी डी कुंडली घूमती है दो चुंबक के बीच में, तो इसमें फ्लक्स रेखाओं की संख्या में लगातार परिवर्तन होता है और उससे धारा प्रेरित होती है। तो हम पहले मानेंगे कि अगर कुंडली दक्षिणावर्त घूम रही है, दक्षिणावर्त घूमेगी तो ए बी ऊपर उठेगी, सी डी नीचे जाएगी। तो इस स्थिति में क्या होगा, फ्लेमिंग के दाएं हाथ से नियम से धारा ब्रश ब्रुश एक्स से निकलेगी और वाई से पुनः वापस आ जाएगी। ये एक पैटर्न हो गया। उसके बाद जब कुंडली ऊर्ध्वाधर स्थिति से गुजरेगी तो ए बी नीचे और सी डी ऊपर हो जाएगी। जब ये ऊर्ध्वाधर स्थिति में आएगी तो ए बी नीचे की ओर हो जाएगी, सी डी ऊपर की ओर। तो अब धारा क्या होगी, अब धारा वाई से निकलेगी और एक्स में जाएगी। तो इस इस प्रकार आधे चक्कर में परिपथ में धारा की दिशा बदल जाएगी और यही धारा का बार बार बदलना प्रत्यावर्ती धारा को प्रोड्यूस करता है, यानी अल्टरनेटिव करंट यहाँ पर प्रोड्यूस होती है और ये आपका ऑल ओवर क्वेश्चन कंप्लीट होता है। उसके बाद हम देख लेते हैं और जो हमारी इमेज है उसके बारे में। तो ये देखिए एक DAYNAMO की इमेज है, ये बेसिकली एक डायमंड DAYNAMO की इमेज है जो कि एक हमने इसके अंदर की ही क्रियाविधि आपको बताई है। तो इस प्रकार से हमारा ये ऑल ओवर क्वेश्चन कंप्लीट होता है जो कि सेवन नंबर का क्वेश्चन है और लॉन्ग आंसर में मोस्टली पूछा जाता है, तो इसीलिए इसको आपको तैयार रखना है अच्छी तरीके से। तो इस प्रकार से ये यूनिट भी हमारी कंप्लीट होती है और साथ ही साथ हम फिजिक्स का जो फर्स्ट पार्ट है वो भी कंप्लीट कर चुके हैं। क्यों? क्योंकि हमने इसको दो पार्ट्स में बांटा था। वैसे तो अब इसका एग्जाम भी एक ही होता है नए एनसीईआरटी पैटर्न के अंतर्गत, और ये जो पूरी फिफ्टीन यूनिट्स हैं हमारी फिजिक्स में, जिसमें टेन हमारे कंप्लीट इस समय कर चुके हैं और सिर्फ और सिर्फ हमारी फाइव यूनिट्स बची हुई हैं, उनको भी हम कंप्लीट करके पूरी तरीके से फिजिक्स के कोर्स को कंप्लीट करेंगे। देन फिर हम आगे जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है उनको सॉल्व करेंगे और इस प्रकार से एग्ज़ाम तक हम पूरी तरीके से अपने कोर्स को कवर कर लेंगे। तो सबसे पहले हमने पढ़ी थी यूनिट वन, जिसमें वैद्युत क्षेत्र वैद्युत आवेश के बारे में, फिर आती है यूनिट टू, फिर आती है यूनिट टू जिसमें विभव और धारिता के बारे में, यानी ये दोनों थी हमारी इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंतर्गत। स्थिर वैद्युतिकी की यूनिट थी यूनिट वन और यूनिट, फिर आती है यूनिट थ्री, ये थी हमारी विद्युत धारा।
तो इसको भी हमने कंप्लीट किया। ये सभी यूनिट्स हमने विद न्यूमेरिकल्स कंप्लीट की हैं। उसके बाद आती है यूनिट फोर, यूनिट फाइव और यूनिट सिक्स। तो ये तीनों यूनिट हमारी थी मैग्नेट से रिलेटेड, जिनको हमने अच्छी तरीके से कवर किया। वैसे तो इसके न्यूमेरिकल नहीं हुए, लेकिन उनको भी हम बाद में कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हुई। फिर उसके बाद आती है यूनिट सेवन। यूनिट सेवन हमारी जो रिलेटेड थी प्रत्यावर्ती धारा के बारे में हमने पढ़ा। और यूनिट एट इसमें हमने पढ़ा विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में। तो इस प्रकार से इतने पार्ट्स को हमने फर्स्ट के अंतर्गत रखा था, यानी फिजिक्स फर्स्ट के अंतर्गत। तो ये सभी यूनिट्स हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। और इसके साथ ही साथ जो सेकंड वाला पार्ट है, जहाँ से हमने शुरुआत की थी फिजिक्स की, यानी जो यूनिट नाइन और टेन है वो भी हमारी कंप्लीट है विद न्यूमेरिकल। तो जो यूनिट नाइन और यूनिट टेन, ये जो बेसिकली लाइट्स की यूनिट थी, ये भी हमारी ऑलरेडी कंप्लीटेड है, जिसमें किरण प्रकाशिकी, ray optics and wave optics already cover है यूनिट नाइन, यूनिट टेन, जिनको हम फिजिक्स सेकंड के अंतर्गत रखते हैं। अब हमारी कौन कौन सी यूनिट बची हैं, तो अब हमारी बची हैं यूनिट इलेवन, जो कि विकिरण यानी जो प्रकाश की द्वैत प्रकृति होती है उससे रिलेटेड, जिसको अब हम स्टार्ट करेंगे। उसके बाद यूनिट जो ट्वेल्व है, यूनिट थर्टीन, तो जो यूनिट ट्वेल्व यूनिट थर्टीन है ये रिलेटेड है किससे, परमाणु और नाभिक यानी एटम और न्यूक्लियस के बारे में हम इन दोनों यूनिट्स में पढ़ेंगे। और फिर आती है यूनिट फोर्टीन, जिसमें है अर्धचालक से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट हैं उनको हम पढ़ने वाले हैं। और यूनिट इसे तो फोर्टीन ही है आप में, लेकिन अगर हम एक और जोड़ लें वो नॉर गेट और गेट वाली, तो उस उसको मिलाकर यानी पे यूनिट फिफ्टीन हो जाती है। वैसे फोर्टीन यूनिट है हमारी फिजिक्स में, तो हमने टेन ऑलरेडी कंप्लीट कर दिए हैं और वो फोर यूनिट बची हैं, ये हम कॉन्टिन्यू करेंगे। उसके बाद फिर हम देखेंगे किस प्रकार से हमको आगे इस कोर्स को पढ़ना है और फिर उसके बाद देन हम प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे नई यूनिट में नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।